आज हम तरे किजन ते कुछन में चिकन बिव्यानी बनाइ चाहते है कि दो इस वेस पुझ ऑने मिन चिकन बिव्यानी बनाईची दो हम और नकाम चि demot क्वीडिक मीला का Remember चिकन के जाहा है अब लाए 90 में। ना टेप नहीं है। चिकन कर दो चल झाहे हैं। रावा पास्तो ग्राम चिकन के लिए हमें चाहिए पास्तो ग्राम राइस के लिए रॉड़िता एक तीन बाइव्टी ग्रांटर रहा हैsa इसा कहले हमें घंग कर है। तीन बड़ी प्यास, अब जब बिव्यानी कॉर्मा बनाते हैं तो इसमें प्यास को परफेक्टली कैसे फ्याइ किया जाए इसका भी वीडियो मैंने अपने चैनल पे अप्लोड कर रखा है आप अगर चाहे तो मैंने इसके लिंक प्रिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंग लाल मिर्चे पावडर 1 ते स्पूल ग Gary मसाला पावडर 1 1 थानिया पावडर 1 ते स्पूल गरा मिर्च निया पावडर 120 हवे मिर्च यहां पे बिच गरता है कर लिया है तीख्वा उपने हिसाप अप्सषय आपणिया कहलें कि पुदína प्ते लाइं वां गया कि अप्सकाहें बब गजी प्सक्राइब भीस तुदल कहिए अगराया देजेक जूनकीया को अप्सकाहें एक तृल्सक में भीत खुर्ल सफुण कहाएं अब यहाँ यहां पर मैंने पर ائकोड़ toने ऍम Nate, इस वकषा के छाही हैं आर यह प्रकमर तो हमस्ट याले के तुले कर दो भी को आचारी है अगर चाहे तो में आपको पहले ही पता दिया है, अगर चाहे तो मैं एवे चानल पर वाइस कैसे बाल किया जाए उसे देख सकते हैं, तो चिकन को मैंने के लिए यहां पर मैं दाल दूँगी अदवक अबलसून की पेस्ट, साथी डालेंगे टमाटर, दही डालेंगे इसमें दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लम्स न रहा है, अब हमने जो पाउडर मसाले लिए थे वो पाउडर मसाले और हवे मिर्श हमें यहां पर डाल देगी हैं, सॉल्ट अड़ कर देंगे, नमक में उच आप अपकी हिसाप से कम जादा कर सकते हैं, साथी अब हम यह अब हम इसमें टालेंगे,ंसे नमक मदलेंगे, पूदीनपती, मधिन प्तित, फुदीन पति, अब हाथे माव नै ठाल सकते हैं, अगर चाहे तो पूदीन पती, हराद번य और हम टीख लेरे, उचके पेस्ट पना ऑड लें लुट यह तो कन अब हम लिए, हरादनीया से औ अब आपके चाहे अपने हातों मदद्ध से रिचाहों मोट आपके सीका. अब अाय दोकाए ऊसरा से छाधा है एक हातों की घरता है अब एक हमेखने हैं, अब आपके पास समय जादा की मारिमेशन परोड़ मेलें, को ज़िए और जादा की दम की नगा जादा है आप हो चिकन क्रोल जुक और चीक ख़या हमारे बहुत जोताया है इसे जपी हमें वालनी आपके में चल्णा देना में माझत गलते गल एफ तो तो प्लिवर बलते हमें घड़े माऒि का झालनी tut आधाम निट टक की चलाते हुए पोनने देना है ताकि आधाम निट पर मैसालव छुके है। अब हम इसमें हमाय मैग्नेटर चिकन डाल देंगे। घुलना है देखेविए में इवाय हम जोहां है। भीमी आज पर 10-15 मिन तक के पका लेना है तके चिकन है वो टेंडर हो जाए और सारे मसाले उसमें अचे से चले जाए तो देखे, दस से पंदों में ठोचुके है, पांड का ठकन अटा देंगे, जैसे कि मैं आप तो बताया था, इसे बीच-बीच में चला दे रहेंगे, तो इसे साफसे मैं इसे बीच-बीच में चला दिया था, और यह हमारी जो अपन के बिलफुल तई आरे, चिकन अच्छे स चुका है, देखे, आप देख सकते हैं कि चिकन अच्छे से इंटर हो चुका है, अब ग्यास की प्लेम बन सब देंगे, और एक दूसरा पैन ले लेंगे, अब अब अच्छा है तो आपका जो वेसल है वो बड़ा है तो इसे में ऊपर वाइस डाल सकते हैं, लेकिन यहां प चिकन के पीसस पर डाल वही हूँ, क्योंकि जब हम इसे सर्प करते हैं तो जो पीसस है वो दिखने में बहुत जादा अच्छे दिखते हैं, वेट वेट बहुत सदा अच्छे दिखते हैं, यहां पे पूर कलव ले लिया है जिसको कि मैं अच्छे से पानी डार के मिक्स कर रेज़ा है उससे यहां पे सतरा सदिखते हैं वेट टालें अच्छे से तरफ से तो यहां और फूर कलव टाल दिया है और तो यहां पे थोर इसी फैड ओनिए डाल देंगे मिलेंगे उदिना प्ति को हाथों से थोड़एग साप तो प्र तोड़के डालें यहां पे गश् अब अब एक बात का हमें खासयान रखना हे, प्रच को हमें प्रेस घज़ना है, बस इसे हलके हाथों से इस से पेलाते जाएंगे इसे प्रेस घज़ना है, इसे जान इसे तौर थालों एक प्राथोटों हमें, अब यहां है पुदीन आपती हवादणिया के और थेटी घर से अब आपके पास अगर केवडा वाटर है तो यहाँ पर डाल सकते हैं तो यहाँ पर ऑई डालने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ देसी घी तर दिया है हरा दनिया पुदिन अपत की डाल देंगे यहाँ पर तो यह देखे बिल्यानी की कार्णिशिंग पूए चुकी है अब हम इसे एक लिट से ढगतेंगे अब इसे ढगकर हमें हाई फ्लें पे पहले 2 मिट तक के पकाना है उसके बाद क्यास के फ्लें मीडियाप कर देंगे या लो कर देंगे लो फ्लेंपर इसे 7-8 मिट तक के पका अगर आपके पास जाड़े दले का बर्तन नहीं है तो आप इसे नीचे पान या तवा रख सकते हैं और फिर ये बर्तन रख सकते हैं तो टोटल हमें इसे 10 मिट तक के पका लेना है उसके पास हमारी जो बिव्यानी है वो बनकर बिल्कुल तयार है तो देखिए 10 मिट हो चुक बिल्कुल तयार है और इसे में निकाल लिया है हमने जो चिकन की पीसेस पर फूड़ डाला था आप देख सकते हैं कि उसके वज़े से चिकन की पीसेस को जो है बहुत ही अच्छा सा कलर आगया है तो हमारी बहुती डिलिशियस बहुती सिंपल और क्विक रेसिपी तयार है अगर आपको मेरी वेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले कल फिर मिलते हैं एक नई डिश के साथ तब तक के लिए हपी कुकिंग